कर दिखाया था आप लोगों को वह दिखाया था अलग पट्टी का एक इंच यहां से छोड़ कर फिर ड्राफ लगाया था इसमें छोड़ा है मैंने साड़े पर नेचे चटने का उसके बाद मैंने ड्राफ लगाना सुरू किया और ड्राफ लगाया है बिल्कूष साधे बिलाओ इसाधे कुर्ते की तरह से और इधर गला चोड़ाई लिए मैंने तीन इंच और लंबा इन इलिए शाड़े तीन इंच और यह जो जो ऐसे पलटए यह ऐसे पॉल्टे का यह होगी सिलाई ऐसे के ऐसे और यहां से हमारी जूड़ेगी कॉलर तो और यह बिल्कुर साधे कुर्टे की तरह से हैं और लंबाई इसकी रखी है मैंने 44 प्लस टो इंच तो 46 इंच में रखी है और बैक भाग में रखा है एक ज्यादा कंदे की तरब तरह यह है इसका बैक पार्ट गल्ला चोड़ाई वही एक इंच ज्यादा दिया है देखी यह एक इंच का निशान दिखिर आओगा आपको एक ज्यादा दिया है कंदे की तरफ से इधर पोना इंच का धगलान दिया है और मुड़ा लंबाई है यह और यह च्छाति के ऊपर से दिखाए का छोथा प्लस आदा इंच इधर कमर तो थैपले और यह फिल प्लास एक इंच लीपे सिलाह का निचाना लाए और डेड़ इंच आपने एक्स्ट्रा चोड़ाई है और यह बिल्कूस साधे कृते की तरह लगाया है और यह हलका सा यह शेप में जाएगा देख़ हलका सा A शेप में जाएंगा ये और इस और ये कट कर लिए हमने आस तिन 12 जिसकी लंबाई है और ये आरम होल के हिसाब से ये निशान लगाकर और हमने ये बना ली है और मैं आप करूंगा इसकी सिलाई और ये बहुत आसान है और आप इसकी मिड़ी या फ्रॉक में बच्च है ब्लाउज में लेकिन सिर्फ आधा इंच छोड़ के फिर आप ड्राफ लगाएंगे और कॉलर के लिए पट्टी अलग लगाएंगे तो अच्छा बैठेगा क्योंकि वह ब्लाउज है और ये बनकर बहुत ही खुबसूरत लगता है पहनने के बाद और पिछली बार जो मै आधा इंच छोड़कर जो उपर नीचे हमारा चड़ेगा ये छोड़कर फिर ड्राफ लगाना होता है चाहे वह कंदे का हो चाहे छाती का हो चाहे कमर का हो ये हमको आधा इंच छोड़कर ही लगाने हैं सारे नाप और इस मेरा चैनल पसंद आता है ता सब्सक्राइब करें आई बेल बुटन को प्रेस करें, थैंक यू सो मच पूर वाचिंग,